नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Learning is Earning by Prabhash पे। तो दोस्तों होता क्या है कि देखिएगा, जब भी STOCK MARKET में करेक्शन आता है और अच्छे स्टॉक यानी कि जिनमें ज़्यादा लिक्विडिटी होती है, जो मार्केट में ज़्यादा ट्रेंडिंग होते हैं, उनमें भी फॉल आपको देखने को मिलता है। तो मन में एक डाउट क्रिएट हो जाता है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये स्टॉक इतना ज़्यादा रनअप कर चुके हैं तो अब इनमें काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर आपको देखिएगा सबसे पहले जो चीज़ समझनी है, अगर आपको समझना है लिटरली में share market को, तो आपको ये समझना होता है कि जिस भी पर्टिकुलर फंडामेंटल आपने स्टॉक में एंट्री ली है तो उसका फ्यूचर ओरिएंटेशन क्या है, यानी कि फ्यूचर टारगेट क्या है, और किस तरीके से मार्केट, किस तरीके से गवर्नमेंट और किस तरीके से वो थीम वहां पे सपोर्ट कर रहा है। तो सेम बात करेंगे टाटा मोटर और tata power में, लॉन्ग टर्म का व्यू भी बताएंगे और शॉर्ट टर्म का व्यू भी बताएंगे कि आपको क्या करना है। सबसे पहले अपडेट देखिएगा कि these diesel vehicle will soon be deregistered in Delhi. अब मैं आपको बताना चाहता हूं, बहुत बड़ी डिमांड क्रिएट होने वाली है, क्योंकि आपको पता है हमारे देश की राजधानी दिल्ली में बहुत ही ज़्यादा लोग, बहुत ही ज़्यादा लोग क्या हैं, फोर व्हीलर क्या करते हैं, कैरी करते हैं। बहुत सारे लोगों के पास बहुत सारी फोर व्हीलर हैं, लाइक किसी के पास दो है, किसी के पास चार है, किसी के पास नहीं है, किसी के पास पुरानी है। तो अब यहां पर दिल्ली ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने देखिएगा पूरी तरीके से यहां पे एक्सप्लेनेशन भी दिया है। Owner of the vehicle affected by this decision will be provided a no objection certificate to allow the vehicle to be re-registered in other places and state. तो देखिएगा आपको सबसे पहले एक थोड़े तीन महीने पहले का अनाउंसमेंट देखने को मिला था, जिसमें कि कहा गया था कि गवर्नमेंट ने कहा था कि जितने भी ओल्ड व्हीकल होंगे, यानी कि दस साल पंद्रह साल से पुराने व्हीकल होंगे, उनको देखिएगा मार्केट से देखिएगा धीरे धीरे करके खत्म कर दिया जाएगा। और हमने आपको वहां पे भी बताया था it will create the demand of the four wheeler vehicle. आप देख सकते हैं all the diesel vehicle owner in Delhi, listen up, the Delhi government has now announced it will be deregistered all the diesel vehicle that will be ten years old, यानी कि दस साल पुराने जितने भी डील, आ, आ, मतलब, आ, डीजल व्हीकल हैं उनको अगर आप देखेंगे डी रजिस्टर्ड कर दिया जाएगा एक जनवरी दो हज़ार बाईस से। और आप समझ सकते हैं it will create a different level of demand in the market, यानी कि आप देखेंगे कि कितनी बड़ी डिमांड आपके सामने खड़ी हुई है विद इन सिक्स मंथ में, यानी कि सिक्स मंथ में सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और इसका बेनिफिट टाटा मोटर को कैसे होगा मैं आपको बता देता हूं। दिल्ली ही ऐसी पहली स्टेट है जिसमें टाटा की सबसे ज्यादा ईवी चलती है, यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल को यूटिलाइज किया जाता है। First thing electric vehicle, second thing Tata देखिएगा, चाहे पंच की बात करें, हैरियर की बात करें, आप बात करें नेक्सॉन की, सबसे ज्यादा दिल्ली में खरीदी गई हैं। आप सेल्स का डेटा उठा के देख सकते हैं। तो it will boost up the demand of the Tata motor, क्योंकि इस तरीके के बहुत सारे व्हीकल होंगे दिल्ली में जो 10 साल पुराने हैं और डीजल व्हीकल भी हैं। तो ये सबसे बड़ी पॉजिटिव अपडेट है। तो I hope जितने लोगों को डर लग रहा होगा स्टॉक के फॉल होने से, उनका पहला डर तो खत्म हो गया होगा, क्योंकि ये स्टॉक आपको बस अगर आपने 3 से 6 महीने 8 महीने होल्ड कर लिया तब भी आपके इस लेवल पे देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से वर्क चल रहा है। इलेक्ट्रिक व्हीकल में अपडेट आया है कि 94,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा 5 सालों में। आने वाले 5 सालों में 94,000 करोड़ का व्हीकल, यानी कि फंड्स की कमी टाटा मोटर के पास नहीं होगी। क्यों नहीं होगी मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि यहां पे सबसे अच्छी बात क्या है कि इंडिया पूरी तरीके से चाहता है कि वो अपने फिस्कल डेफिसिट को कम करे, और फिस्कल डेफिसिट में तभी कमी आ सकती है जब EV vehicle on the road देखने को मिलेंगे और क्रूड ऑयल का इंपोर्ट कम होगा। तो इंडिया में देखिएगा भाई बहुत सारे मैंडेटरी रूल भी आपको देखने को मिल सकते हैं आने वाले टाइम में, जिससे कि अगर आप देखेंगे काफी बढ़िया डिमांड ईवी व्हीकल की क्रिएट हो सकती है। तो ईवी व्हीकल में टाटा मोटर से ज्यादा कोई बड़ा प्लेयर है नहीं, 70% का देखिएगा स्टेक रखते हैं। तो जितने भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं उनके लिए अपॉर्चुनिटी है ये पर्टिकुलर करेक्शन। आप सिप स्टार्ट कर दो टाटा मोटर में, एसआईपी स्टार्ट कर दो, थोड़ी थोड़ी दो दो स्टॉक ऐड करो, चार चार स्टॉक ऐड करो, डजेंट मैटर, लेकिन स्टार्ट करो, क्योंकि आप देख सकते हैं कि आज बहुत ही बढ़िया फॉल देखने को मिला है और अभी का जो सपोर्ट बन रहा है वो 465 के आसपास देखने को मिल रहा है। और ट्रेडिंग पर्पज से मैं बताना चाहता हूं कि अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए लेना चाहते हो तो देखिएगा 465 एक बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट है, जिसके बेसिस पे ही लास्ट टाइम इनमें रिबाउंड आया था। अच्छी बातें क्या है कि आरएसआई पूरी तरीके से ओवरसोल्ड में है, एमएसीडी देखिएगा अभी भी ठीक ठाक कंसोलिडेशन के मोड में है और वॉल्यूम देखिएगा तुरंत आ जाते हैं जैसे ये स्टॉक गिरता है। तो अभी 464 बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है जो आपको देखने को मिल रहा होगा, लेकिन वॉल्यूम यहाँ पे धीरे धीरे थोड़े इंक्रीज होते हुए आपको देखने को मिल रहे हैं। तो इसलिए अगर आप टाटा मोटर में कोई भी पर्टिकुलर देखिएगा शॉर्ट टर्म की पोजीशन बनाना चाहते हैं तो 2020 के गैप पे आप बना सकते हैं। 440 एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा और आपको इन पर्टिकुलर सपोर्ट पे देखिएगा फोकस करना है, यानी कि आप छोटे-छोटे सिप कर सकते हो। ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस लेके चलेंगे 85 का और 495 का, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है ट्रेडिंग पर्पस से। तो लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से no worry about it, SIP करना स्टार्ट करिए टाटा मोटर में, क्योंकि बहुत बढ़िया आपको लेवल देखने को मिलने वाले हैं। अब बात करेंगे tata power की। एक घंटे पहले का अनाउंसमेंट है। आपको पता है ईवी व्हीकल को तभी तैयार किया जा सकता है, तभी रोड पे लाया जा सकता है, तभी उनमें कॉन्फिडेंस जनरेट किया जा सकता है जब आप EV charging stations on the road, on the highway develop कर लो। तो आप देख सकते हैं making highway EV friendly, strengthening the e mobility of the ecosystem in India. एक घंटे पहले का अपडेट है। कितने बनाए जाएंगे? 650 ईवी चार्जिंग स्टेशंस बनाए जाएंगे तमिलनाडु में, चेन्नई में और बहुत सारे हाईवेज पे। आप समझ रहे हो कि इन पर्टिकुलर स्टेट्स में सबसे ज्यादा एडॉप्शन अब आपको देखने को मिलेगा इलेक्ट्रिक व्हीकल का। पूरी तरीके से देखिएगा, मैंने टाइम्स ऑफ इंडिया का दाम देखिएगा आपको दिखा दिया है, बिजनेस लाइन पे जाके पूरा आर्टिकल आप क्लियर तरीके से पढ़ सकते हैं। और आपको पता है कि ये सारी चीजें यानी कि जो भी हाईवे बनाए जाएंगे ईवी व्हीकल से, चार्जिंग स्टेशन से रिलेटेड, उसमें देखिएगा सबसे बड़ा फायदा tata power का है, क्योंकि आपको पता है गवर्नमेंट ऐसा करेगी। जीडीपी में 7.1% ऑटो सेक्टर का है, 49% जीडीपी का मैन्युफैक्चरिंग में ऑटो सेक्टर का है, लेबर की डिमांड करता है क्रिएट, और 7.5 लाख करोड़ का टर्नओवर भी देता है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज्यादा गवर्नमेंट को नीड है, क्योंकि जॉब भी क्रिएट होंगी इससे और अच्छी तरीके से रेवेन्यू भी क्रिएट होगा। और इसके अलावा अगर आप देख सकते हैं, थोड़े महीने पहले की बात है, एक महीने पहले की बात है, tata power ने देखिएगा completes installation of over 1000 EV charging station across the cities. तो आप समझ सकते हैं कि ये इस काम में बहुत माहिर है, बहुत ही एक्सपीरियंस प्लेयर है, तो इनकी डिमांड बहुत बढ़ने वाली है। कोई कुछ भी कहे, स्टॉक कहीं पे भी जाए, डजेंट मैटर, आपको tata power, टाटा मोटर किसी भी तरीके से सेल आउट नहीं करना है। तो फर्दर कोई भी अपडेट आता है तो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.